ऑलमोस्ट सभी बच्चों का वैकेशन स्टार्ट हो चुका है और वैकेशन है, बच्चे घर पे हैं तो कुछ ना कुछ अच्छा मांगेंगे। तो उन्हें अच्छा और हेल्दी खिलाना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आज हम बनाएँगे pasta और वो भी थोड़ा सा हेल्दी। तो यहाँ पे मेरे पास दो तरह का pasta है, व्हीट pasta और सूजी pasta. तो आज हम वही pasta बनाएँगे। तो pasta बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है एक पतीली और उसमें दो से तीन ग्लास जितना मैंने पानी ले लिया है। तो चलिए अब पानी को रख देते हैं गैस के ऊपर गर्म होने के लिए और पानी के अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और नमक डालने के बाद उसे अच्छे से उबलने देंगे। पानी अच्छे से उबल जाए तभी उसके अंदर हम pasta ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और अब मैंने ले लिया है pasta, सूजी वाला लिया है मैंने, मैक्रोनी pasta है ये। और यहाँ पे मैंने मेज़रमेंट के लिए एक कप ले लिया है, आप कोई भी कटोरी ले सकते हो। तो मैंने एक कप भर के यहाँ पे मैक्रोनी pasta ले लिया है। और अब उसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के मैंने तेल ऐड कर दिया है। आप जो भी तेल खाते हो इसके अंदर ऐड कर सकते हो, लेकिन सरसों के तेल को अवॉइड करोगे तो बेटर रहेगा। pasta बॉईल हो रहा है, तब तक हम वाइट सॉस बना लेते हैं। तो आज हम यहाँ पे वाइट सॉस वाला pasta और जो स्पाइसी वाला वेजिटेबल pasta आता है वो दोनों बनाएँगे। तो सबसे पहले हम बनाते हैं वाइट सॉस pasta. तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच जितना बटर ले लिया है और उसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर के मैदा। और अब एकदम लो फ्लेम पे हमें मैदा को भून लेना है जब तक कि उसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, थोड़ा सा उसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक उसे हमें भून लेना है। तो ये देखिए मैदा हमारा अच्छे से भून गया है, उसका थोड़ा कलर चेंज हो गया है। और अब उसके अंदर ऐड कर देंगे एक कप भर के दूध। यहाँ पे आपको दूध थोड़ा सा कम थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है, ये आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना थिक सॉस चाहिए, कितना लिक्विड सॉस चाहिए, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पे मैंने एक कप जितना दूध ले लिया है और ये जो मैदा है उसे अच्छे से स्पैचुला से मिक्स कर लिया है। इसके अंदर लम्स नहीं पड़ने चाहिए, तो फटाफट से इसे मिक्स कर लेंगे। और आधा कप मैंने दूध और ऐड किया है और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब गैस की फ्लेम को हमें थोड़ा सा बढ़ा लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। साइड में हम pasta को भी चेक कर लेंगे कि pasta हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है कि नहीं। तो एक चाकू से इस तरह उसे काट के देख लेना है, अगर इजीली कट जाए तो समझ लेना है कि हमारा pasta बॉईल हो चुका है। हमने यहाँ पे सूजी pasta लिया है, तो सूजी को पकने में ज़्यादा देर नहीं लगती है, तो तकरीबन पाँच से सात मिनट में ही ये pasta बॉईल होके रेडी हो जाता है। तो चलिए अब pasta बॉईल हो चुका है, तो अब उसे हम छान लेते हैं। तो मैंने पहले एक बर्तन ले लिया है और उसके ऊपर रख दी है एक छलनी और pasta को मैंने इस तरह छान लिया है। और ये जो पानी है उसे हमें फेंकना नहीं है, उसी पानी से हम दूसरा वाला pasta भी बॉईल कर लेंगे। तो चलिए ये जो पानी है उसे हम डाल देते हैं वापस वही पतीली में। ये पानी अभी भी बहुत गर्म है तो उसे बॉईल होने में देर नहीं लगेगी। और अब इसके अंदर थोड़ा सा मैंने और गर्म पानी ऐड कर दिया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा पानी कम लग रहा था। और इस तरह हम जो पानी है उसका रीयूज़ कर लेंगे और दोबारा से हमें पानी को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब ले लेते हैं व्हीट pasta. तो यहाँ पे मैंने तकरीबन डेढ़ कप जितना व्हीट pasta लिया है क्योंकि वीट pasta जो है वो मैं थोड़ा सा स्पाइसी बनाने वाली हूँ तो स्पाइसी मुझे और मेरी बेटी को बहुत पसंद है तो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। ये जो वाइट सॉस वाला pasta बन रहा है वो मेरे बेटे को ज़्यादा पसंद है। तो चलिए वाइट सॉस पे हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं। तो वाइट सॉस अच्छे से ठीक हो गया है तो इसके अंदर मैंने ऐड कर दी है एक चीज़ क्यूब, आधा कप मैंने मेयोनीज लिया है और मैंने डेढ़ चम्मच जितनी चीनी डाली है, थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा ऑरेगानो और थोड़ा सा हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स। चीनी मैंने इसलिए डाली है क्योंकि मेरे बेटे को थोड़ा सा स्वीट pasta पसंद है तो मैंने इसके लिए थोड़ी सी चीनी डाली है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हो। सब कुछ अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, लेकिन मुझे थोड़ा सा pasta थिक लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा दूध और ऐड किया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे थिक या फिर थोड़ा सा लूज़ बना सकते हो। तो चलिए उसे टेस्ट कर लेते हैं, कुछ कम ज़्यादा लग रहा है कि नहीं, लेकिन मुझे सब परफेक्ट लग रहा है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर लेंगे। यहाँ पे pasta को भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी इसे पकने में थोड़ी सी देर लगेगी क्योंकि ये वीट pasta है। अब हम ले लेंगे एक बोल। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बड़ा बोल ले लिया है और ये जो वाइट सॉस मैंने बनाया है इसके अंदर मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी। इसके अंदर मुझे थोड़े से लम्ब्स लग रहे हैं तो इसे एकदम स्मूथ बनाने के लिए इसके अंदर मैं थोड़ा सा ब्लेंडर चला लूँगी। आप इसे मिक्सचर में भी चला सकते हो, लेकिन मैं इसे ब्लेंडर से ही चला लूँगी। ब्लेंडर चलाने से ये जो सारी चीज़ें हैं अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और ये जो हमारा सॉस है एकदम स्मूथ, एकदम क्रीमी बन जाएगा। तो ये स्टेप आप करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो ये देखिए हमारा सॉस एकदम रेडी है। जितना थिक लग रहा था उतना नहीं है, थोड़ा सा लिक्विड ही हो गया है। और अब ये जो pasta हमारा है एकदम ठंडा हो चुका है, तो इसके अंदर हम pasta को ऐड कर लेंगे। आप देख सकते हो कि pasta हमारा एक दूसरे से चिपका नहीं है क्योंकि इसके अंदर हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया था। तो इस तरह करने से pasta एक दूसरे से चिपकता नहीं है। अब सॉस के अंदर pasta को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा pasta बन के रेडी हुआ है। हम मार्केट में खाने जाते हैं उसी तरह का pasta बन के रेडी है। अब इसे हमें ठंडा होने देना है, मतलब कि इसे हम रख देंगे फ्रिज में। ये pasta ठंडा बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसे हम फ्रिज में तकरीबन एक घंटे के लिए रख देंगे, एकदम ठंडा हो जाएगा तो ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो चलिए अब यहाँ पे हमारा वीट pasta भी एकदम बॉईल होके रेडी है। इसे भी हम एक बार चेक कर लेंगे। जिस तरह हमने सूजी वाला pasta चेक किया था तो इसे भी हम चाकू से एक बार चेक कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम इजीली ये भी कट हो रहा है, तो समझ लेना है ये भी बॉईल हो गया है। और अब इसे भी हमें छान लेना है। तो यहाँ पे मैंने pasta को छान लिया है और अब ले लेंगे एक पैन। तो जिसमें मैंने वाइट सॉस बनाया था वही पैन मैंने ले लिया है और उसे मैंने धो लिया है। चलिए अब ले लेते हैं एक चॉपिंग बोर्ड और बहुत सारी सब्जियाँ। आप यहाँ पे अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्जियाँ ले सकते हो, जो भी आपके घर पे पड़ी हो वो सब्जियाँ आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। यही मौका है जब आप अपने बच्चों को बहुत सारी सब्जियाँ खिला सकते हो। तो जितनी भी सब्जियाँ आपके घर पे पड़ी है सारी सब्जियाँ ले लें। तो यहाँ पे मैंने कैप्सिकम, प्याज, टमाटर और कैबेज ली है। आप अगर चाहो तो बीन्स, स्वीट कॉर्न और गाजर भी यहाँ पे ले सकते हो।
तो सारे सब्जियों को हमें अच्छे से काट लेना है। इसे हमें एकदम बारीक नहीं काटना है, इसे हमें थोड़ा सा मीडियम कट करना है, एकदम बड़ा भी कट नहीं करेंगे, थोड़ा सा इसे मीडियम कट कर लेंगे। सबके घर में एक ही प्रॉब्लम होती होगी कि बच्चे सब्जियाँ नहीं खाते हैं। तो आप इस तरह सारी सब्जियाँ जो बच्चों को नहीं पसंद है पसंद है, वो सारी सब्जियाँ आप उन्हें खिला सकते हो। आप इसके अंदर जितनी मर्जी इतनी सब्जियाँ डाल सकते हो और सब्जियों की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो सारी सब्जियों को हमें इस तरह मीडियम मीडियम टुकड़ों में कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने कैप्सिकम, प्याज और टमाटर को कट कर लिया है और अब पत्ता गोभी को भी इसी तरह मीडियम टुकड़ों में कट कर लेंगे। सारी सब्जियों को मैंने पहले से ही धो लिया था और उसे कट कर लिया है। तो चलिए अब पैन के अंदर डाल देते हैं दो से तीन चम्मच भर के ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोई भी तेल इसके अंदर डाल सकते हो। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे प्याज। सबसे पहले हमें इस प्याज को डालना है और प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूशन हो जाए तब तक उसे पका लेना है। दो से तीन मिनट हमें उसे हाई फ्लेम पे पका लेना है। प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूशन हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे दो से तीन चम्मच भर के अदरक मिर्च लहसुन का पेस्ट और उसे भी हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। तो चलिए अब इसे हमने भून लिया है और अब इसके अंदर डाल देंगे कैप्सिकम और कैबेज और अब डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। कैबेज और कैप्सिकम को हमें दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। गैस की फ्लेम को हम थोड़ा सा हाई रखेंगे और इसे पका लेंगे। हमें इसे एकदम नहीं पकाना है, थोड़ा सा हम इसे कच्चा पक्का ही रखेंगे। और अब लास्ट में डाल देंगे टमाटर। और अब यहाँ पे मैंने दो चम्मच भर के विनेगर ले लिया है, दो से तीन चम्मच भर के मैंने ले लिया है सोया सॉस और चार से पाँच चम्मच जितना मैंने डाल दिया है केचप। केचप से इसके अंदर बहुत ही बढ़िया टेंगी फ्लेवर आएगा तो बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब एक छोटी सी कटोरी में मैंने ले लिया है एक चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर यानी कि कॉर्न स्टार्च और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे दो से तीन चम्मच जितना और एक स्लरी बना लेंगे। और ये जो स्लरी है इसे डाल देंगे सब्जियों के अंदर। और एक कटोरी भर के मतलब कि थोड़ी छोटी सी कटोरी भर के मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है। चार से पाँच चम्मच जितना पानी होगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब लास्ट में मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं थोड़े से चिली फ्लेक्स। जितना आपको तीखा पसंद है उतने चिली फ्लेक्स आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। चलिए अब इसको टेस्ट कर लेते हैं। कुछ भी आपको कम लगे तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा और थोड़ा सा केचप, क्योंकि केचप डालने से थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर आता है तो केचप थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे तो आप देख सकते हो कि हमने इसके अंदर कॉर्नफ्लोर ऐड किया है तो ये जो हमारा मिक्सचर है वो थोड़ा सा थिक हो गया है, सब्जियाँ एक दूसरे के साथ जुड़ गई हैं। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे pasta और pasta डालने के बाद इसे बराबर से मिक्स कर लेना है। और अब यहाँ पे मैंने निकाल लिया है एक कंटेनर, ये अवन प्रूफ है। और अब इसके अंदर डाल देंगे सारा pasta और इसे अच्छे से फैला लेंगे। सारे पास्ते को इस तरह फैलाने के बाद उसके ऊपर हम डाल देंगे बहुत सारा चीज़। यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हो, चीज़ स्लाइस भी ले सकते हो और इस तरह इसके ऊपर चीज़ को फैला लेना है। चीज़ थोड़ी सी हम ज़्यादा डालेंगे और ऊपर से मैंने डाल दिया है थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़े से ओरेगानो। और अब इसे हम रख देंगे अवन के अंदर। इसे कम से कम पाँच मिनट के लिए हमें गर्म कर लेना है, मतलब कि माइक्रोवेव कर लेना है, ताकि सारी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। पाँच मिनट में अच्छे से चीज़ मेल्ट हो जाएगी और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये चीज़ है अच्छे से मेल्ट हो गई है। आप देख सकते हो कि सारी चीज़ बराबर से मेल्ट हो गई है। अगर नहीं हुई है तो एक दो मिनट और रख देंगे और अब इसे निकाल लेंगे बाहर। चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो मैंने दो प्लेट निकाल ली है क्योंकि दो तरह का pasta मैंने यहाँ पे बनाया है। तो सबसे पहले निकाल लेते हैं स्पाइसी वाला pasta. तो इस तरह स्पैचुला से इसमें कट लगा लेना है और इसे निकाल लेना है। तो आप देख सकते हो कि इजीली ये निकल रहा है और देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है, बहुत ही tasty लग रहा है। इसके ऊपर थोड़ी सी और हम चीज़ ग्रेट कर लेंगे ताकि टेस्ट में और ज़्यादा अच्छा लगे। और अब निकाल लिया है मैंने जो स्वीट वाला pasta मैंने बनाया था, वाइट सॉस pasta वो, और अब इसे भी मैंने प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हो कि देखने में ही कितना क्रीमी और कितना tasty लग रहा है। इसे मैंने धनिया पत्ती से गार्निश कर लिया है और आप देख सकते हो कि दोनों तरह के पास्ते हमारे एकदम रेडी है, फटाफट से बन जाते हैं और बच्चों को बहुत ही tasty लगेंगे और ये pasta हेल्दी भी है, तो आप बिना झिझक अपने बच्चों को बना के खिला सकते हो। तो मुझे और मेरे बच्चों को तो ये pasta बहुत ही अच्छा लगा और आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और अपने बच्चों को भी बना के खिलाना। तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।